आप नाइन्थ क्लास में हो और चाहते हो कि मैं आपको वो क्वेश्चंस करा दूं जो क्वेश्चंस आपके पेपर में आ जाएं, या ऐसा ही क्वेश्चन करा दूं वही क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाए। तो एक बात जान लीजिए, एज इट इज क्वेश्चंस तो थोड़ा पता नहीं, बट ये बात तय है कि ऐसे ही क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाले हैं। तो ये मेरे पीछे जो सैंपल पेपर है ये साधु वासवानी स्कूल का ऑफिशियल सैंपल पेपर है, उसी क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर आप किसी प्राइवेट स्कूल में हैं, आपका साइंस का पेपर आने वाला है, तो आप इसी के जैसा करके जाइए, इसी के जैसा ही आपके पेपर में क्वेश्चंस आने वाले हैं। कुछ और भी वीडियोस मेरी है आ, साइंस के नाइन्थ क्लास साइंस की प्लेलिस्ट में, आप जाके उसे एक बार देख लीजिए। 100% इसी के मिलते जुलते ही क्वेश्चंस आपके पेपर में आ जाएंगे। ठीक है, तो अगर आपको यूजफुल लगता है तो आप इसे चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, नहीं चाहो तो आप वीडियो भी देख सकते हो। ठीक है, तो आप चाहे किसी भी स्कूल के हो, केंद्रीय विद्यालय में हो या कोई और स्कूल में हो, सारे जगहों पे ऐसे ही क्वेश्चन पेपर आने वाले हैं। तो शुरू करते हैं सरकार। ये सैंपल पेपर जो नाइन्थ क्लास का साइंस का सैंपल पेपर है, आई होप ये थोड़ा सा आपको दिखेगा नहीं ठीक से, बट स्टिल आप ट्राई करेंगे, मैं इसे जूम कर दूंगा तो इट्स विजिबल टू यू हो जाएगा आपको। तो देखते हैं नाइन्थ क्लास का ये हमारे पास सैंपल पेपर है। अब मैं इसे शुरू करता हूं। इसने देखो यहाँ पे लिखा हुआ है साइंस नाइन्थ क्लास का है। तो पहले क्वेश्चन की तरफ मैं बढ़ूंगा और एक एक करके मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा। तो आपको देखना यह है कि मैं क्वेश्चन अटेम्प्ट कैसे करता हूं, वही टैक्टिक्स वही तरीके आपको भी अपने क्वेश्चन पेपर में अटेम्प्ट करते वक्त लगाना है। अगर आप मेरे जैसे ही अटेम्प्ट करेंगे तो आप बहुत एवरेज बच्चों से आगे निकल जाएंगे। ठीक है, और आपका टाइम भी बहुत ज्यादा बचेगा पेपर के दौरान। यही फायदे होते हैं मॉक टेस्ट के कि आप उतने टाइम ड्यूरेशन में उतने क्वेश्चन कर पाते हैं कि नहीं, वो भी स्मार्टनेस के साथ। करेक्ट है सर? एक बार देखिए, नजरें मेरी तरफ रखिए। ये सर आपको पता होगा, थोड़ी नोटिफ इंस्ट्रक्शंस दी होती हैं कि कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का है। पांच सेक्शन में डिवाइड होगा, टोटल 39 क्वेश्चंस होते हैं। पहले सेक्शन में आपको आता है 20 क्वेश्चन जो एमसीक्यू होगा, दूसरे सेक्शन में आएगा 6 क्वेश्चन जो वेरी शॉर्ट टाइप के होंगे, 2 नंबर के होंगे। तीसरे क्वेश्चन में 7 क्वेश्चन आएंगे जो आपके 3 नंबर के होंगे, और तीसरे सेक्शन में 5 नंबर के क्वेश्चन आएंगे जो 3 क्वेश्चन होंगे, और ई में आपका केस बेस्ड स्टडी आ जाएगा तो आपको वो 4 नंबर की होगी। ठीक है, तो आपको पता चले गया होगा। जरा इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 1 जरा आप मुझे करके दिखाइए। देखिए मैं इस क्वेश्चन को कैसे करता हूं, जब आप भी करेंगे तो माहौल जच जाएगा। आपको पता है, एक चीज मैं आपको बता दूं, ये जो सैंपल पेपर था ना, ये साधु वासवानी स्कूल का है, लेकिन आप एक बात जान लीजिए, ऐसा ही मैंने कुछ सैंपल पेपर इससे पहले ही करवाया था जब साधु वासवानी स्कूल के टीचर ने ऑफिशियल सैंपल पेपर दिया नहीं था। और ये देखिए उनका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो मैंने जो पहले सैंपल पेपर अपना करवा रखा था, जो वीडियो भी अपलोडेड है, उनका ही उन्होंने भी अपना फर्स्ट क्वेश्चन दिया है जो मैंने फर्स्ट क्वेश्चन दिया था। तो इससे मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूं ना, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि जो यहाँ पे मैं करवा रहा हूं उसी के जैसे क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाएगा। एक बार आप यकीन कीजिए और वीडियो देख के जाइए, फिर आपको पता चलेगा आपको कितना प्रॉफिट हुआ है।
देखिए जैसा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसको मैं कैसे अटेम्प्ट करता हूं सामने ही आप समझिए जरा। उन्होंने कहा हुआ है, ये कुछ क्वेश्चन है, मैं थोड़ा और इसे बड़ा कर दूंगा आपके लिए सर, ताकि आपको देखे। यहाँ पे देखिए दो चीजें गिवन है, आई होप ये दोनों चीजें आपके समझ में हैं। हाँ, उन्होंने, उन्होंने दोनों चीजें गिवन है, कहता है हमें मैच द फॉलोइंग करना है, ठीक है सर। आप ये देखेंगे यहाँ पे ना यूनिट्स दे रखी है, इसे बोलते हैं एसआई यूनिट्स बोलते हैं, ठीक है सर। तो कैसे दे रखी है, पहला है वेलोसिटी, दूसरा है डिस्प्लेसमेंट, चौथा है टाइम और पांचवा है एक्सेलरेशन। मान लीजिए मुझे इन सबकी डायमेंशन, इनकी एसआई यूनिट्स नहीं आती, ठीक है, लेकिन सर एक चीज की एसआई यूनिट आपको आती है। किस चीज की, कि अगर कभी मैच द फॉलोइंग आता है, अगर आपको सारे क्वेश्चंस नहीं भी आते हैं मैच द फॉलोइंग के सारे टर्म्स, अगर आपको एक टर्म आती है तो भी आप इजीली उस क्वेश्चन को ट्रकल कर पाएंगे। कैसे करेंगे देखो, मान लो मुझे नहीं पता डिस्प्लेसमेंट, नहीं पता मुझे वेलोसिटी, नहीं पता मुझे एक्सेलरेशन, सर टाइम तो पता होगा ना, हर बच्चा बच्चा जानता है टाइम की यूनिट क्या होता है सर, टाइम की यूनिट क्या होता है, टाइम की यूनिट सेकंड होता है, सबको पता है टाइम की यूनिट सेकंड होता है। इसका मतलब तय हुआ फोर्थ वाला किसके साथ मैचिंग मैचिंग करने वाला है, थर्ड के साथ। देखो जरा फोर्थ किसके साथ जाएगा, थर्ड के साथ जाएगा, क्यों, क्योंकि टाइम की यूनिट सेकंड होती है। तो देख लो डी का थर्ड चाहिए, तो देखिए सर पहले में डी का फोर्थ दे रखा है, ये तो हो नहीं पाएगा। दूसरे में डी का थर्ड दे रखा है, यही सही है। तीसरे में डी का फर्स्ट दे रखा, ये तो होगा नहीं। चौथे में डी का सेकंड दे रखा, ये भी नहीं होगा। तो मैंने सिर्फ एक ही ढूंढा, कौन सा, टाइम का यूनिट क्या होता है, सेकंड। बस मैंने यही ढूंढा और यही चेक किया, टाइम का यूनिट सेकंड, बस यही आंसर मैं मार्क करके आगे बढ़ूंगा। Question number, option number B will be the correct option. क्यों सर, आपको पता चल ही रहा होगा ऑप्शन नंबर बी क्यों, क्योंकि थर्ड का डी पे जा रहा है, तो यही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी, बाकी के तो मैंने चेक भी नहीं किया, एक ही क्वेश्चन चेक किया, माहौल सेट हो गया। आपको भी ऐसे करना है, जब भी मैच द फॉलोइंग आता है, जो आपको उसमें से आता है आप उसमें से पकड़िए, उसको मैच कर दीजिए, देखिए वो वाला करेक्ट किसमें मैच है, वो जिसमें करेक्ट मैच है वही आंसर टिक कीजिए, आगे बढ़ जाइए। आंखों आंखों में ऐसे क्वेश्चंस होने चाहिए, ज्यादा हमें दिमाग लगाना नहीं है। तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट का B option will be the correct option. और वैसे समझ लीजिए वेलोसिटी की यूनिट मीटर पर सेकेंड होती है, डिस्प्लेसमेंट की यूनिट मीटर होती है, एक्सेलरेशन की यूनिट होती है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है, टाइम की यूनिट सेकंड होती है। ठीक है सर, बस ये आपको पता होना चाहिए। अगले सवाल पे चलते हैं, question number two. Question number two कहता है, कहता है the gravitational force between two bodies does not depend upon. कहता है दो बॉडी के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है वो किसके ऊपर डिपेंड नहीं करती है। तो आज एक चीज आप जान लीजिए और समझ लीजिए, जो भी फॉर्मूले में देखिए ग्रेविटेशनल फोर्स होती है एफ, एफ का फॉर्मूला क्या होता है आपको पता होगा, जी एम वन अपॉन में इंटू में एम टू अपॉन में आर स्क्वायर। ये है फोर्स, फोर्स का फॉर्मूला। कौन से फोर्स का फॉर्मूला है? ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला है। ठीक है सर, अब समझिए जरा, कहता है जो ये फोर्स है, ये जो फोर्स है किसके ऊपर डिपेंड नहीं करती है, ठीक है, डिपेंड नहीं करती है। तो एक चीज याद रख लिए, एक चीज आपको याद रखना है, जो फोर्स है, फोर्स के फॉर्मूले में जो लोग भी हैं उसी के ऊपर फोर्स डिपेंड करेगा। फोर्स के फॉर्मूले में जो जो क्वांटिटी है उसी क्वांटिटी के ऊपर फोर्स डिपेंड करेगा, जो क्वांटिटी नहीं है उसके ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। तो फोर्स के फॉर्मूले में क्या क्या है? ग्रेविटेशन है, मास है, दूसरा मास है और distance between the two object है। देखिए ये मान लीजिए एक अर्थ है, ये मून कुछ भी मान लीजिए, ये मास वन है, ये मास टू है, तो दोनों बॉडी के मास के ऊपर डिपेंड करेगा, तो दोनों बॉडी का मास है। आर क्या होता है? आर होता है डिस्टेंस बिटवीन द दो ऑब्जेक्ट। दो जो ऑब्जेक्ट एक दूसरे को खींच रहे हैं ग्रेविटेशनल फोर्स से, उन दोनों के बीच की दूरी होती है आर। तो जो भी फॉर्मूले में है, जो भी फॉर्मूले में क्वांटिटीज होती है उसके ऊपर फोर्स डिपेंड करता है, जो क्वांटिटीज नहीं है उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है। तो देखो पहला पढ़ते हैं, उसने कहा किसके ऊपर डिपेंड नहीं करता? देयर मासेस। क्या मास के ऊपर डिपेंड नहीं करता? देखिए ना, मास दोनों है तो मास के ऊपर डिपेंड करेगा। देयर सेपरेशन मतलब दोनों ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी, देखिए दोनों ऑब्जेक्ट के बीच की दूरी आर, आर यहाँ पे है तो इसके ऊपर डिपेंड करेगा। The product of their masses, product का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, प्रोडक्ट का मतलब होता है multiplication of the two masses. देखिए यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू मासेस है, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। अगला है medium between the two bodies. अब बताइए फोर्स के फॉर्मूले में कहीं पे medium between the two bodies है क्या? दो बॉडी के मीडियम की बात की गई है क्या फोर्स में? फोर्स के फॉर्मूले में कहीं नहीं बात करी है, तो इसी के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। जो चीज फॉर्मूले में नहीं है उसके ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, जो है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, बात खत्म। तो ठीक है, D will be the correct option. मतलब medium between the two object, जहां पे दो मासेस रखे गए हैं उसके बीच का जो मीडियम है उसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स डिपेंड नहीं करता है, तो D will be the correct option. अगला सवाल, ठीक है, देख लीजिए जरा, इसको समझ लीजिए। उसने कहा हुआ है the linear momentum of an object is 250 gram centimetre per second. Momentum दे रखा, मोमेंटम का फॉर्मूला पता है ना सरकार? मोमेंटम क्या होता है जरा मुझे बताइए। मोमेंटम होता है मास इनटू में वेलोसिटी, मास इनटू में वेलोसिटी। मोमेंटम कितना गिवन है आपको? उसने मोमेंटम आपको दे रखा है 250 ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड। याद रखिए क्या दे रखा है, 250 ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बच्चों के पेपर में आएगा भी। ठीक है सरकार, एक बार ये छोटा सा थोड़ा क्वेश्चन मैं छोटा करता हूँ, शायद वो आपको दिख नहीं रहा होगा, है ना। तो अब I hope ये आपको सबको दिख रहा होगा। देखिए जरा, उसने हमने मोमेंटम दे रखा, मोमेंटम क्या दे रखा है, मोमेंटम दे रखा है 250 ग्राम सेंटीमीटर, सेंटीमीटर पर सेकंड, याद रखिए। और क्या दे रखा है मुझे, if the velocity of object, और वेलोसिटी कितना दे रखा है 5 मीटर पर सेकंड, 5 मीटर पर सेकंड। सर एक चीज याद रखिए, कभी भी न्यूमेरिकल करने से पहले कसम खाइए अपनी माँ और पापा की और या किसी चाहने चाहने वाले की। क्या कसम आपको खानी है? खानी ये है कि जब कभी भी आप न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे आपको ध्यान में हमेशा एक बात रखनी है कि जितनी भी चीजें आपको गिवन है उन सब की यूनिट सेम होनी चाहिए। क्या बोला मैंने, एक बार बोल के बता दो। जितनी भी क्वांटिटीज आपको गिवन है उन सब की क्या सेम होनी चाहिए सर? यूनिट सेम होनी चाहिए। तो आप एक बार सोच के देखिए, जो मोमेंटम है, मोमेंटम देखिए सेंटीमीटर में गिवन है और जो वेलोसिटी गिवन है वो मीटर में गिवन है। तो क्या इन दोनों की यूनिट सेम है? इन दोनों के तो यूनिट सर सेम ही नहीं है। जब यूनिट सेम नहीं है तो आप इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, यूनिट को सेम कीजिए। तो मोमेंटम सेंटीमीटर में गिवन है तो और वेलोसिटी को भी सेंटीमीटर में करेंगे। कैसे? इसने दिया है 5 मीटर, आपको पता है ना, आपको पता है 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। मैं सेंटीमीटर में क्यों बदल रहा हूं? क्योंकि, क्योंकि मोमेंटम सेंटीमीटर में है ना, इसीलिए मैं मीटर को सेंटीमीटर में बदल रहा हूं। तो 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर, तो 5 मीटर में 500 सेंटीमीटर होंगे कि नहीं हो जाएंगे? तो बस अब एक को ध्यान में रखना है। तो ए, ये 5 मीटर की जगह क्या लिख सकता हूं मैं, 500 सेंटीमीटर और सेकंड की जगह सेकंड रख दिया। बस वेलोसिटी मेरी आ गई 500 सेंटीमीटर पर सेकंड। मोमेंटम भी मुझे पा-, 250 ग्राम सेंटीमीटर, ये भी सेंटीमीटर में, ये भी सेंटीमीटर में। अब मैं फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ। रूल याद रखिए, सबकी यूनिट सेम। और आपको पता ना मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम क्या होता है बाबूजी एक बार बोल दो, मोमेंटम क्या होता है? मोमेंटम बोले तो मोमेंटम होता है मास इनटू में वेलोसिटी। मोमेंटम क्या होता है? मास इनटू में वेलोसिटी। बस आपको कुछ नहीं करना। मोमेंटम कितना गिवन है, मोमेंटम कितना गिवन है, मोमेंटम 250 था तो मैंने 250 लिख दिया। देखो उसने मास पूछा है, find the mass of object, तो मैंने मास लिख दिया। वेलोसिटी मेरी निकल के आई है 500, तो मैंने वेलोसिटी 500 लिख दिया, हाँ या ना। अब यहाँ से मास की वैल्यू नहीं निकल के आ जाएगी क्या? देखिए ये 500 मल्टीप्लाई में है, इधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे कर दूं तो देखिए ये हो जाएगा 250, 250 अपॉन में 500 इक्वल टू में एम आ जाएगा। देखिए ना ये 500 250 के नीचे आएगा इक्वल टू में एम, इसे काट दीजिए, 25 टू जा 50, तो इसका आंसर क्या आएगा 1/2। 1/2 को हम क्या लिख सकते हैं सर का, 1/2 को हम लिख सकते हैं 0.5, 1/2 को हम क्या लिख सकते हैं 0.5 ग्राम। ये मेरा क्या निकल के आ जाएगा, मास निकल के आ जाएगा। 1/2 को हमने क्या लिखना है 0.5 ग्राम, ऊपर लिख देता हूं आपको दिखेगा 0.5 ग्राम आ जाएगा। ग्राम क्यों लिखा सर, क्योंकि मास की यूनिट ग्राम है ना, क्योंकि मास की यूनिट हम्म, मास की यूनिट क्या होती है सर? ग्राम होती है, इसीलिए मास कितना आ जाएगा? 0.5 ग्राम। 1.2 मेरा निकल के आया, लेकिन 1.2 ऑप्शन में नहीं है ना सर। देखिए 1.2 और 1.2 को डिवाइड करेंगे तो 0.5 ग्राम आएगा, इसलिए 0.5 gram will be my correct option. याद रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। A will be the correct option. 0.5 mg नहीं, 5 mg नहीं, 5 केजी नहीं, 0.5 gram. A will be the correct option. इस पीडीएफ की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, आप वहां से डाउनलोड कीजिए और माहौल सेट कीजिए। बोलो तारा रारा। अगला सवाल, एक चीज और है, एक समझिए पहले, एक चीज समझ लीजिए। कहता है उसने इनर्शिया, एक शब्द होता है इनर्शिया। इनर्शिया मतलब जानते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया आपने पढ़ा होगा। इनर्शिया, इनर्शिया का मतलब होता है कि वो जिस अवस्था में है, इनर्शिया का मान लीजिए कोई एक बॉडी है वो रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे ही रहना चाहती है। एक कोई बॉडी अगर वो मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना चाहती है। इनर्शिया हमेशा किसी भी चेंज को अपोज करता है। इनर्शिया अपने अंदर कोई चेंज होने नहीं देता है, यही मतलब होता है इनर्शिया का। ठीक है, यही तो लॉ ऑफ इनर्शिया था कि अगर कोई बॉडी मोशन में है तो मोशन में रहना चाहेगी, रेस्ट पे है तो रेस्ट में रहना चाहेगी, यही है लॉ ऑफ इनर्शिया। तो सेम थिंग अब कहता है, उसने क्वेश्चन में कहा the inertia of an object cause the object to, जो इनर्शिया होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का, जो इनर्शिया होता है वो उस ऑब्जेक्ट में क्या कॉज करता है। पहला ऑप्शन देखिए, पहला बोला है डिक्रीज द वेलोसिटी, स्पीड नहीं, इंक्रीज द स्पीड, अरे इनर्शिया ना इंक्रीज करता है ना डिक्रीज करता है, बॉडी जिस अवस्था में है उसी अवस्था में चाहता है कि वो रहे। तो ये दोनों ऑप्शन तो खल्लास हो गए बाबूजी, ठीक है ना। जरा अगला ऑप्शन देखिए, दोनों गए। तीसरा ऑप्शन क्या कहता है, तीसरा ऑप्शन कहता है, तीसरा ऑप्शन कहता है resist any change in a state of a motion. कहता है किसी भी चेंज को, किसी भी चेंज को क्या करता है, रजिस्ट करता है। ये बात बिल्कुल करेक्ट है। जो इनर्शिया है ना वो हमेशा किसी भी चेंज को क्या करता है, रजिस्ट करता है, resist in any change of a state of a motion. तो C will be the correct option. D friction को डिक्रीज नहीं करता, डी तो गलत है, C will be the correct. Inertia किसी भी चेंज को रजिस्ट करता है, ठीक है sir, C will be the correct option. अगला देखिए जरा, ठीक है, अगला सवाल क्या है, अगला सवाल कहता है ओजोन। आप प्लीज ध्यान से देखिए, ओजोन का मतलब होता है ओ थ्री, एक ओ टू होता है ऑक्सीजन गैस होता है, एक ओ होता है। अब देखिए ओ में सिंगल एटम है, सिंगल एटम सिंगल एलिमेंट होता है। जब कोई भी चीज सिंगल है तो मोनो, मोनो एटॉमिक बोलते हैं। जब कोई चीज अकेला होता है ना उसे हम क्या बोलते हैं, एक बार बोलो, मोनो एटॉमिक। जब कोई चीज सिंगल होता है उसे क्या बोलते हैं, मोनो एटॉमिक। जब कोई चीज सिंगल है उसे हम बोलते हैं मोनो एटॉमिक, ठीक है। जब कोई चीज डबल होता है तो डाई एटॉमिक। क्या होता है बोलना जरा, जब कोई चीज डबल होता है उसे डाई एटॉमिक बोलते हैं। जब कोई चीज ट्राई होता है तो उसे ट्राई एटॉमिक बोलते हैं। जब कोई चीज तीन होता है तो उसे क्या बोलते हैं, ट्राई एटॉमिक बोलते हैं। सिंपल है ना। देखिए इसके साथ तीन ऑक्सीजन है तो ट्राई एटॉमिक, दो है तो डाई, एक है तो मोनो।
बस सिंपल है। और ओजोन के लिए याद रखिए प्लीज, ओजोन हमेशा ओ थ्री को बोलते हैं, ओजोन हमेशा ओ थ्री को बोलते हैं। ओजोन किसको बोलते हैं? ओ थ्री को बोलते हैं, याद रख के जाइए, ओजोन ओ थ्री को बोलते हैं। तो बताइए ओ थ्री क्या होगा? डाई एटॉमिक होगा क्या? क्या इसके पास दो है? नहीं। मोनो होगा क्या? अरे नहीं भाई, मोनो का मतलब एक, ट्राई, टी आर आई, ट्राई का मतलब तीन, C will be the correct option. लेकिन आप बोलोगे टेट्रा मतलब क्या होता है? टेट्रा मतलब होता है चार, टेट्रा मतलब होता है चार। तो ये ओजोन में, ओजोन में चार है क्या? नहीं ना, तो टेट्रा गलत। कितने हैं? तीन है, तो triatomic will be the correct option. ठीक है, ओ थ्री को ओजोन बोलते हैं, इसलिए इसमें ट्राई एटॉमिक ही होगा क्योंकि इसमें तीन आइटम्स होते हैं। किसमें? ओजोन में, ओ थ्री में। अगला सवाल ये रहा आपके आंखों में। जब भी मैच द फॉलोइंग आ जाना, आप भगवान का शुक्र मनाइए। पूछिए क्यों मनाए हम शुक्र भगवान का? क्योंकि उसमें टेंशन नहीं होती भाई साहब। अगर इन ऑप्शन में से एक भी मैच द फॉलोइंग में से अगर आपको आता है तो आप माहौल सेट कर देंगे आंखों आंखों में। देखिए ये है, मैं सवाल पूरा नहीं पढ़ूंगा, मैं क्वेश्चन नहीं पढ़ूंगा, बिना पूरा क्वेश्चन पढ़े सवाल का सही जवाब दूंगा आंखों आंखों में। देख लीजिए एक बार आप देखिए सर, आप समझिए जरा मैंने क्या कहा। उसने बोला सब्लिमेशन, एक ही चीज मुझे आती है सब्लिमेशन, पता है क्या बोलते हैं? जब कोई भी चीज ना डायरेक्ट सॉलिड से गैस बन जाए, जब कोई चीज डायरेक्ट सॉलिड से क्या बन जाए, गैस बन जाए, उसे सब्लिमेशन बोलते हैं। ठीक है, जैसे कपूर है, कैम्फर है, रख देंगे डायरेक्ट गैस बन उड़ जाएगा, सॉलिड से गैस। बाथरूम में वो ओडोनिल लगा होता है, वो कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे डब, कागज रह जाएगा, उसके अंदर का माल गायब हो जाता है हवा में, सॉलिड से गैस बन जाता है, उसे हम सब्लिमेशन बोलते हैं। तो बस सॉलिड से गैस बोले तो सब्लिमेशन। देखो सॉलिड से गैस कहाँ है, ये रहा ना, change, change of solid directly into the vapour. अगर कोई चीज किससे, सॉलिड से डायरेक्ट वेपर में, गैस में चला जाता उसे सब्लिमेशन बोलते हैं। इसका मतलब पहले का सी सही हुआ, पहले का सी सही हुआ ना, पहले का सी देख लो, पहले का सी ऑप्शन में देखो, पहले का सी ए में ही पहले का सी है, देखो बी, बी में ए का बी, बी में ए का ए है तो गलत, देखो इसमें सी में ए का बी, ए भी गलत, ए का डी है भी गलत, ए का सी था, ए का सी पहले में ही मिला, यही करेक्ट आंसर है। मैंने पूरा क्वेश्चन पढ़ा भी नहीं, माहौल सेट कर दिया। कैसे सर? पहले का, पहले का सी था तो पहले का सी देख लिया, बाकी में पहले का अलग दे रखा तो सब गलत, पहले का सी जो था वो करेक्ट। अगला सवाल, बाकी ये देख लीजिए एवोपरेशन क्या होता है बता देता हूं। एवोपरेशन का मतलब होता है जब पानी ना हमेशा वेपराइज होता रहता है हर एक टेम्परेचर पे, पानी हर एक टेम्परेचर पे वेपराइज होता है, एवोपरेशन बोलते हैं। Latent heat of a vaporisation, latent heat of a vaporisation क्या होता है कि जब भी कोई चीज वेपर फॉर्म में जाता रहे उसे हम बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। जैसे आप इसका देखेंगे heat required to change state of 1 KG liquid into the vapour. इसका मतलब ये हुआ लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन का मतलब अगर किसी भी, किसी भी, अम, किसी भी चीज को, किसी भी वन केजी ऑफ लिक्विड को किसमें कन्वर्ट कर दे, वेपर्स में कन्वर्ट कर दे, उसे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन बोलते हैं। और फ्यूजन क्या होगा, जब कोई भी एक सॉलिड किसमें कन्वर्ट हो जाए, वन किलो सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, तो उसे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन बोलते हैं। ठीक है सरकार, तो फोर्थ का ये हो जाएगा लेटेंट ऑफ फ्यूजन में क्या होता है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन में जब एक किलो सॉलिड, वन केजी सॉलिड किसमें कन्वर्ट हो जाए, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए, उसे हम बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। ठीक है सर, अब मैं जरा मिटा दूं। और अगर कभी भी बोले late, latent heat of vaporisation, जब one, one KG liquid, one KG, one KG liquid किसमें कन्वर्ट हो जाए सर, वेपर में कन्वर्ट हो जाए, तो इसे हम बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। ठीक है, याद रखिए वन वन केजी का लिंक है। अगर फ्यूजन बोलेगा तो एक किलो सॉलिड लिक्विड में जाएगा, अगर वेपराइजेशन वेपर आ गया ना तो वन किलो लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा। दैट इज ऑल। ठीक है, और वैसे सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो आपको इसमें से आता है उसी को मैच कीजिए, बाकी टिक लगा के आगे बढ़िया, पढ़ने की जरूरत नहीं है सवाल को, कौन पढ़ रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं सर, इस सवाल को जरा देख लीजिए। कहता है, कहता है which of the following settle down when allowed to stand undisturbed for some times. कहता है इनमें से कौन सा सेटल डाउन हो जाएगा जब आप उसे कुछ समय के लिए छोड़ देंगे बिना अनडिस्टर्ब, मतलब बिना डिस्टर्ब किए। पहला है कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन सेटल डाउन होगा क्या, ब्लड सेटल डाउन होगा क्या, और मडी वाटर सेटल डाउन होगा क्या, solution of a Dettol in water settle down होगा क्या। हमेशा याद रखिए सरकार, आपने बचपन से ही देखा अगर पानी में ढेर सारी मिट्टी मिल जाती है तो पानी को, पानी को अगर आप छोड़ देंगे तो वो अपने आप क्या हो जाएगा, पानी को अपने आप छोड़ देंगे तो वो क्या हो जाएगा अपने आप, वो हमेशा अपने आप, अब वो पानी को अपने आप अगर छोड़ देंगे ना तो वो क्या हो जाएगा, सेटल डाउन हो जाएगा। ठीक है ना, तो एक चीज का आपको ध्यान में रखना है। तो दिस इज कॉल्ड, देखिए, अ, उम, हमने पानी में क्या मिट्टी मिलाया था, और अगर पानी को अपने आप छोड़ देंगे तो मिट्टी नीचे बैठ जाती है। तो the correct answer will be muddy water. क्या हो जाएगा, correct answer will be muddy water, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है सर, आपको पता ना ब्लड अगर सेटल डाउन हो जाता तो लोग सोते हैं एक दो दो चार दस दस घंटे जब सोते हैं, अगर ब्लड सेटल डाउन होगा तो निपट नहीं जाएँगे, तो ब्लड सेटल डाउन नहीं होता है। ठीक है, नीचे नहीं बैठता है। कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन, डिटोल वाटर भी नहीं, मडी वाटर, मडी मतलब पानी में मिट्टी थी वो सेटल डाउन हो जाती। अगला सवाल नेक्स्ट कहता है which of the following is the not a property of a gas. अब कहता है प्रॉपर्टी ऑफ अ गैस क्या नहीं है, आपको तो पता होगा प्रॉपर्टी ऑफ अ गैस क्या नहीं है, सिंपल सी बात है ना, प्रॉपर्टी ऑफ अ गैसेस के लिए तो देख लो प्रॉपर्टी ऑफ अ गैसेस क्या नहीं है, सिंपल है। Gases have a definite shape, आपको पता है गैस का कोई डेफिनेट शेप नहीं होता, वो जहाँ जाती है उसी का शेप ले लेती है, तो यही प्रॉपर्टी ऑफ गैस नहीं है। और gases have a definite no, gases have no definite volume, हाँ ये बात सही है कि गैस की कोई डेफिनेट वॉल्यूम नहीं है, ये बात सही है।
और the rate of diffusion of a gases is higher, इसका मतलब ये है कि जब दो गैसेस को छोड़ेंगे आपस में बहुत जल्दी मिल जाती है, बात सत्य है। Gases particle are in a state of random motion, जो गैस के पार्टिकल होते हैं ना वो हमेशा मोशन में रहते हैं, ये भी बात सही है। तो गलत बात यही तो है, उसने कहा गैस है वह डेफिनेट शेप, गैस की वो कहता है कि गैस की डेफिनेट शेप होती है, नहीं सर गैस की डेफिनेट शेप नहीं होती, ये प्रॉपर्टी गैस की नहीं, A will be the correct option. अगला सवाल, ठीक है, इधर देखिए कहता है, uh, what does the following statement signify, signifies का क्या करता है, कहता है ten percent, ten percent glucose in water by mass, कहता है दस percent glucose in water by mass. अब देखिए सरकार, आपको पता है ना हर चीज अपने आप की सौ परसेंट होती है, हर चीज अपने आप की सौ परसेंट होती है। तो अगर हर चीज अपने आप की सौ परसेंट है तो उसने कहा है कि दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट उसने क्या डाल दिया है, ग्लूकोज डाल दिया है। अगर दस परसेंट ग्लूकोज डाल दोगे तो कितना परसेंट बचेगा सौ में से, नब्बे परसेंट ही बचेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता ना हर चीज अपने आप की सौ परसेंट होती है, तो दस परसेंट अगर ग्लूकोज डाल दोगे तो नब्बे परसेंट पानी बचेगा। तो क्या फ्रैक्शन आ जाएगा, दस ग्राम, दस ग्राम ग्लूकोज इंटू नब्बे ग्राम ऑफ वाटर में आ जाएगा। ठीक है ना। उसने कैसे, मैंने कैसे कैलकुलेट किया आप समझिए। सौ ग्राम, हर चीज अपने आप की सौ ग्राम है, हर चीज अपने आप में सौ ग्राम है। अगर दस ग्राम ग्लूकोज है पानी के अंदर तो नब्बे ग्राम ही तो पानी होगा ना। बस दस ग्राम ग्लूकोज इंटू नब्बे ग्राम ऑफ पानी, यही मतलब है। आगे आ जाइए, दस gram of glucose dissolve in hundred, sir अगर दस ग्राम पानी हो जाएगा, दस ग्राम ग्लूकोज होगा तो सौ ग्राम पानी थोड़ी ना बचेगा, नब्बे ग्राम बचेगा, ये गलत है। दस gram of glucose dissolve in नब्बे ग्राम ऑफ वाटर, हाँ ये बात सही है कि दस ग्राम अगर ग्लूकोज लूंगा, दस ग्राम अगर ग्लूकोज होगा तो नब्बे ग्राम ही तो पानी बचेगा, नब्बे ग्राम ही पानी बचेगा, ये बात भी सही हो जाएगा। बीस ग्राम ग्लूकोज बोल रहा है, अरे डाला दस ग्राम है, बीस कहां से आएगा, बीस कहां से आएगा भाई साहब, ये तो वैसे आंखों आंखों में गलत है। B will be the correct option. डाला दस ग्राम है, बीस ग्राम थोड़ी ना हो जाएगा। ऐसे गुस्सा दिला रहे हो आप मुझे सर, सही करके आना ये क्वेश्चन, घर तक आ जाऊंगा बाबूजी। अगला देखिए, the formula of ammonia sulphate is, formula of ammonia sulphate पूछा, आपको याद होना चाहिए एन एच फोर, याद रखिए एन एच फोर को अमोनिया बोलते हैं और एस ओ फोर को सल्फेट बोलते हैं। थर्ड चैप्टर में है, इनके ऊपर चार्जेस याद कर लीजिए तभी माहौल सेट होगा। अमोनिया के ऊपर चार्ज वन होता है, सल्फेट के ऊपर चार्ज टू होता है। ठीक है सर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए इसको इसके साथ, इसको इसके साथ, तो ये फॉर्मूला बनेगा N H four ब्रैकेट में टू और इधर एस ओ फोर ब्रैकेट में वन। ये वन को लिखने की जरूरत है या नहीं, आपकी मर्जी। अगर आप चाहें तो यहाँ पे वन लिख सकते हैं, अगर नहीं चाहें तो आप वन यहाँ पे लिख नहीं सकते, ठीक है। तो N H four S O, N H two S O four आ जाएगा, तो N H two S O four ये आपके, हाँ ये आपके सामने रहा, क्योंकि आप ब्रैकेट में इधर वन लिख भी सकते हैं और नहीं भी लिख सकते हैं, क्योंकि वन है तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। C will be the correct option. देखिए ना, एन एच फोर का दो और एस ओ फोर का वन, तो आप इसे ऐसे चाहें तो वन भी लगा सकते हैं। अगर वन है तो लगाने की जरूरत वैसे पड़ती नहीं है, ठीक है सर। चार्ज याद रखेंगे तभी ऐसे क्वेश्चंस होंगे, आपको चार्ज याद होने चाहिए किसके ऊपर कितना चार्ज है। अगला सवाल सर देखिए जल्दी से, कहता है एक बार देख लीजिए, उन्होंने कहा हुआ है which of the following is the correct pair. कहता है इनमें से करेक्ट पेयर करना है, किस चीज का करेक्ट पेयर करना है, एटम का, एटम का और एटॉमिक सिंबल का। आ जाइए देखते हैं। सल्फर याद रखिए सर, सल्फर का, सल्फर का ये नहीं होता, सल्फर का होता एस यू नहीं होता, सल्फर का एस होता है, तो इसका एटॉमिक सिंबल गलत है। पोटेशियम, पोटेशियम का पी नहीं होता सर, पोटेशियम का के होता है, ये भी गलत है। फास्फोरस, सर फास्फोरस का एकदम सही है, फास्फोरस का पी होता है। सोडियम का एस नहीं होता, सोडियम का एन ए होता है, ठीक है सरकार। तो उसने पूछा था करेक्ट मैच है, correct match C, C will be the correct option. अगला सर, इसको तो बच्चा बच्चा जानता है, बच्चा बच्चा जानता है ना। Cell were first discovered by, cell किसके द्वारा डिस्कवर की, सेल को किसने ढूंढा था बोलना, सेल को ढूंढा था रॉबर्ट हुक ने। सेल को किसने ढूंढ दिया था सर, रॉबर्ट हुक ने। रॉबर्ट हुक याद रखिए, इसका नाम था रॉबर्ट हुक, उन्होंने ही पहली बार सेल को ढूंढा था। अगला सवाल, ठीक है सरकार, ये एक चीज, ओहो एक चीज और देख लीजिए, उसने बोला लिपिड सिंथेसिस। लिपिड सिंथेसिस कहाँ पे होता है, सिंथेसिस का मतलब होता है किसी भी चीज को पचाना, तो लिपिड कहाँ पे पचता है याद रखिए, हमेशा याद रखिए, एक होता है ई आर एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, एक होता है E R endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum दो टाइप का होता है, एक एस ई आर होता है, एक आर ई आर होता है, एक एस ई आर होता है, एक आर ई आर होता है। एस ई आर होता है smooth endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum. दूसरा होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, दूसरा होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। तो याद रख ले, जो लिपिड का सिंथेसिस होता है वो एस ई आर में होता है, smooth endoplasmic reticulum. Smooth endoplasmic reticulum में लिपिड का सिंथेसिस होता है। सुन रहा है ना तू, तो एस ई आर ये रहा, B will be the correct option, smooth endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum, ठीक है, याद रखिए। रफ में नहीं होता है सरकार, तो स्मूथ में ही होता है। Mitochondria is the power house of a cell होता है। क्लोरोप्लास्ट से आपको डाइजेशन के बाद एनर्जी मिलती है, याद रख लीजिए। नेक्स्ट सवाल आपके सामने ये रहा, देखते हैं जरा।
ये भी बहुत बेहतरीन सा सवाल है, जब आप देखेंगे तो सीखेंगे। आपको पता है ना सरकार, एक चीज समझिए, the process by which water move through the semi permeable membrane. Semi permeable membrane मतलब समझ पहले, सेमी का मतलब आधा, परमिएबल मतलब जो परमिशन देती है एक चीज को दूसरी तरफ जाने के लिए। मान लीजिए, देखो मान लीजिए आपको पता है ना जो चाय की छन्नी होती है जिससे चाय लोग छानते हैं, उसे आप सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की तरह समझिए। जो चाय की छन्नी की एक प्रॉपर्टी है, ये लिक्विड के तो नीचे जाने देगी पर चाय पत्ती को नीचे जाने नहीं देती। क्यों? क्योंकि वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, आधे चीज को जाने देगी, आधे चीज को जाने नहीं देगी। वैसे ही हमारी बॉडी में भी ढेर सारी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती हैं जो कुछ चीजों को अंदर बाहर होने देती हैं और कुछ चीजों को अंदर बाहर होने नहीं देती हैं। जैसे ये जो तेरी स्किन है ना, ये भी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की तरह काम करती है। ये स्किन बाहर से अंदर लिक्विड जाने देती है, अंदर से बाहर लिक्विड आ सकता है, पर और कोई चीज को अंदर बाहर जाने नहीं देती। देखता नहीं जब पसीना होता है तो अंदर का पानी बाहर आ जाता है, ये स्किन पानी को अंदर बाहर होने देती है और चीजों को नहीं होने देती। Skin semi permeable membrane, semi मतलब कुछ चीजों को आने दे, कुछ चीजों को आने ना दे, तो उसे कहते हैं semi permeable membrane. From a region of high concentration to low concentration, thereby equalize water concentration is called. कहता है कि आप ऐसे समझ लीजिए, यहाँ पे आप मान ऐसा आप बना लीजिए सर, यहाँ पे एक बीकर बना लीजिए, इस बीकर के अंदर आप एक समझिए बीकर बना लिया, इस बीकर के अंदर आप यहाँ पे ना एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन डाल दीजिए। अब इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन में यहाँ पे ढेर सारा पानी भर दीजिए, ढेर सारा पानी भर दीजिए। जब आप यहाँ पे ढेर सारा पानी भर देंगे सर, तो आप खुद बताइए, जब आप यहाँ पे ढेर सारा पानी भर देंगे तो आप बताइए, और इधर पानी अगर नहीं रहेगा, दूसरी साइड पे अगर पानी खाली है, दूसरी साइड पे पूरा ही खाली है, तो आप जरा सोच के बताइए क्या ये पानी यहाँ से यहाँ जाएगा कि नहीं, क्या ये पानी यहाँ से यहाँ जाएगा कि नहीं, क्या ये पानी यहाँ से यहाँ जाएगा कि नहीं, हाँ या ना? जाएगा। पूछिए क्यों? क्योंकि हमेशा हर चीज हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ फ्लो करती है। जहां पे पानी की बहुत मात्रा ज्यादा है उसे हम लोग बोलते हैं हाई कंसंट्रेशन, जहां पे पानी की मात्रा कम है उसे हम बोलते हैं लो कंसंट्रेशन। और ये पानी इस साइड से इस साइड तक तब तक जाता रहेगा जब तक कि दोनों साइड का कंसंट्रेशन आपस में इक्वल ना हो जाए। अरे हाँ या ना? ठीक है सरकार। तो यही ये बात कहता है कि इधर से इधर पानी तब तक जाएगा जब तक इक्वल ना, ना हो जाएंगे, और इस बीच वाली लाइन को हम कहते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। तो कहते हैं इस पूरे प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इस पूरे प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं सरकार, हम लोग कहते हैं इस पूरे प्रक्रिया को ऑस्मोसिस। क्या बोलते हैं इस पूरे प्रक्रिया को? ऑस्मोसिस बोलते हैं। ठीक है सरकार, पूरे प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? ऑस्मोसिस बोलते हैं। याद रहेगा सरकार, the whole process is called osmosis. ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं ऑस्मोसिस।
ठीक है, ऑस्मोसिस में क्या होता है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ पानी फ्लो होता रहता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के जरिए, और ये तब तक फ्लो होता रहेगा जब तक कि दोनों की कंसंट्रेशन आपस में इक्वल ना हो जाए। हाँ या ना, दिस इज कॉल्ड ऑस्मोसिस। ठीक है, दो टर्म और यहाँ पे देख लीजिए। अगला है एवोपरेशन। एवोपरेशन क्या होता है, पानी हमेशा भाप बन के उड़ता रहता है हर एक टेम्परेचर पे, एवोपरेशन। अगला है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन मतलब मिल जाना, टूट जाना, दिस कॉल्ड डिफ्यूज होना। ट्रांसपिरेशन एक टर्म है, आ सकता है सर ये। ट्रांसपिरेशन का मतलब क्या होता है आपको पता है ना, गर्मियों के टाइम पे जो पेड़ की पत्तियों पे बहुत ज्यादा धूप पड़ती है तो पेड़ की पत्तियों से पानी एवोपरेट होता रहता है, इसीलिए जो जड़ें हैं नीचे से पानी ऊपर की तरफ लेके आती हैं। क्यों? क्योंकि ऊपर प्रेशर कम है, नीचे प्रेशर बहुत पानी का ज्यादा है, इसे बोलते हैं ट्रांसपिरेशन। तो ट्रांसपिरेशन भी आपके पेपर में आ सकता है। ठीक है सर, याद रखिए। तो इसे हम ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। C will be the correct option, osmosis. अगला है, जरा इसको समझिए, ये आपके पेपर दिख रहा है, हाँ ठीक है। अगला कहता है blank lacks of membrane and hence does not show characteristic of life. कहता है कि ऐसा कौन सा चीज है जिसके पास मेम्ब्रेन कमी है, मेम्ब्रेन नहीं होती है और does not show any life. कहता है कि ऐसा कौन सा चीज है जिसके पास मेम्ब्रेन नहीं होती है और वो लाइफ भी शो नहीं करता है। आप इस, इसी क्वेश्चन को दूसरे भाषा में पूछूं, पूछता हूं। आप मुझे ऐसे चीज का नाम बताइए जो चीज अगर हवा में रहे तो डेड रहे, लेकिन अगर जैसे ही वो चीज किसी इंसान के अंदर चला जाए वो लिविंग हो जाता है। आप मुझे ऐसे चीज का नाम बता सकते हैं? हवा में है तो मरा है और जैसे ही किसी के अंदर गया वो जिंदा हो जाता है। क्या हो सकता है वो बताइए? क्या वो प्लाज्मोडियम है, क्या वो वायरस है, क्या वो ह्यूमन बीइंग है, क्या वो बैक्टीरिया है? देखिए ह्यूमन बीइंग तो हो नहीं सकता। हवा में भी ऐसा नहीं ह्यूमन बीइंग की भाई साहब हवा में रहेगा तो मरा रहेगा, किसी के अंदर चला गया तो जिंदा रहेगा, ह्यूमन बीइंग नहीं हो सकता। ठीक है सरकार, आपको पता है ना अभी कुछ दिनों पहले कितनी सारी परेशानियां चल रही थी, वायरस वायरस वायरस। क्यों वायरस को लेके? क्योंकि जो वायरस है हवा में डेड होता है और जैसे ही किसी के अंदर जाता है वो जिंदा हो जाता है। तो correct option will be the B option correct होगा। इसका नाम होता है वायरस। वायरस उसके अंदर जो मेम्ब्रेन होती है उसकी कमी होती है और वो अगर बाहर रहता है, मेम्ब्रेन की कमी होने के कारण अगर वो बाहर है तो डेड रहेगा। जैसे किसी लिविंग बीइंग के अंदर आता है वो अलाइव हो जाता है। कौन? वायरस। ठीक है, उसके अंदर मेम्ब्रेन की कमी होती है। B will be the correct option. अगला सवाल, ठीक है, ओ ठीक है सर, एक चीज आपको समझनी होगी जो मैं आज आपको बताना चाहता हूं, ध्यान से समझिए। देखिए दो चीजें होती हैं, जरा एक बार आप समझ लीजिए हल्का। एक होता है माइटोसिस, क्या कहा मैंने, एक बार मेरे पीछे बोलिए, माइटोसिस। और दूसरा होता है मियोसिस क्या होता है? एक होता है माइटोसिस, दूसरा होता है मियोसिस। माइटोसिस में क्या होता है, जो पेरेंट सेल से, जो पेरेंट सेल से डिवीजन होता है वो दो सेल में आती है। माइटोसिस में बोलिए पेरेंट सेल, ये मान लीजिए अगर ये पेरेंट सेल है ना सरकार, पेरेंट सेल से हमेशा दो सेल में, दो डॉटर सेल में डिवीजन होगा। मतलब इसका अगर, अगर माइटोसिस में जो सेल होगा वो टूटेगा ना तो वो दो सेल में आता है, लेकिन अगर मियोसिस में एक सेल टूटता है सरकार तो वो हमेशा याद रखिए जो मियोसिस में अगर एक सेल टूटता है ना सर, तो हमेशा वो चार सेल में डिवीजन होता है। कितने सेल में डिवीजन होता है? चार सेल में। क्या कहा मैंने? अगर माइटोसिस में एक सेल टूटता है तो वो दो में जाएगा, दो उसकी बेटियां होंगी, दो, दो होंगे, बोले तो दो सेल में वो टूटेगा माइटोसिस प्रोसेस के दौरान। और मियोसिस प्रोसेस में जो पेरेंट सेल होता है वो चार सेल में टूट जाता है। मियोसिस में जो पेरेंट सेल है वो चार सेल में टूटता है। कितने में? याद रख ले, चार सेल में टूटेगा। माइटोसिस में दो सेल में टूटेगा। बोल हाँ या ना? बोल माइटोसिस में दो सेल में टूटेगा, मियोसिस में चार सेल में टूटेगा। अब देख तिलस में देख तू, तेरे पेपर में अगर कभी भी आ गया कि एक सेल चार में टूटी आंख बंद करके मियोसिस, अगर एक सेल दो में टूट गई तो माइटोसिस आंख बंद करके। सवाल क्या कहता है देख, ये, ये हो गया। सवाल कहता है four new cells are produce by cell division. कितने नए सेल पर प्रोड्यूस हो रहे बोलना? चार। कितने कितने कितने? चार। चार किसमें होता है? मियोसिस में होता है। Meiosis will be the correct answer. नहीं पढ़ रहा, नहीं पढ़ रहा सवाल, नहीं पढ़ रहा, जो पूछा वही तो बताऊंगा। आधे आ, जरूरत नहीं है सवाल पढ़ने की, आंखों आंखों में ही होते हैं सारी चीजें, बस समझ चाहिए। जिस तरीके से मैं सोच रहा हूँ वो तरीका अगर आप लेके चलेंगे ना, बहुत आगे जाएंगे सर। अगला सवाल ये समझ गए, मियोसिस, क्योंकि चार सेल में डिवीजन होता। अगला मैं नहीं पढ़ रहा, खुद का काम नहीं है अपना, ठीक है। और इसमें आगे बोला आ, आधा क्रोमोसोम्स होता है, करेक्ट बात है। मियोसिस में चार सेल में डिवीजन होता है और क्रोमोसोम्स आधे होते हैं। तो बस चार देखा मियोसिस लगाने का, दो देखा माइटोसिस लगाने का, याद रखो। असर्शन एंड रीजनिंग आपको पता है, असर्शन एंड रीजनिंग में आपको ध्यान से करना होगा तभी आप इसे कर पाएंगे। पहला सवाल कहता है the flash of lightning is seen before the sound of thunder is heard. कहता है आपको पता है ना, जब कभी भी थंडरिंग होती है, बिजली चमकती है, बिजली बोले तो थंडरिंग, कि कोई वो दूसरी बिजली नहीं, ठीक है सर। बिजली मतलब है जब भी थंडरिंग होती है तो आपने देखा होगा पहले लाइट चमकती है उसके बाद साउंड आता है। पता है जहां पे भी बिजली चलती है ना, जब जहां से शुरू होती है बिजली वहां से लाइट और साउंड दोनों एक साथ चलते हैं, लेकिन हमें पहले लाइट दिखाई देती है, बाद में साउंड दिखाई देता है। पता है इसके पीछे का कारण क्या है? उसके पीछे का कारण सर सिर्फ, सिर्फ एक है। क्या है?
कि दोनों चलते तो वहां से एक ही टाइम पे है, लेकिन पहले पहुंचती लाइट है। क्यों? क्योंकि लाइट की स्पीड ज्यादा होती है और साउंड की स्पीड कम होती है। तो उसने भी यही कहा हुआ है कि the flash, the flash of lightning is seen before the sound of thunderstorm. ये बात तो करेक्ट है, हाँ। अब उसका रीजन दे रहा है, क्यों, क्यों ऐसा होता है। रीजन कहता है speed of sound is greater, कहता है साउंड की स्पीड ज्यादा है। सर नहीं, साउंड की स्पीड कम होती है, साउंड की स्पीड कम होती है किससे? लाइट से। लाइट की स्पीड ज्यादा है तभी तो लाइट हमें पहले दिखाई देती है, साउंड बाद में दिखाई देता है। तो A will be the correct assertion तो करेक्ट है पर रीजन एकदम महागलत है, ठीक है। तो A is true, R is false, C will be the correct option, ठीक है। असर्शन करेक्ट है, रीजन उसका गलत है, C will be the correct. याद रखिए लाइट की स्पीड ज्यादा होती है, साउंड की स्पीड कॉम कॉम कॉम, बंगाली बाबू, याद रखिए। हाँ वो आगे बढ़ गया सर हो। देखिए जरा, कहता है अगला, during evaporation of liquid the temperature remains unaffected. कहता है एवोपरेशन के दौरान टेम्परेचर रिमेन्स अनअफेक्टेड। एवोपरेशन समझिए, पानी को गर्म करने के लिए 100 डिग्री की जरूरत है, पर एवोपरेशन होने के लिए 100 डिग्री की जरूरत नहीं है। जब भी किसी भी पानी में एवोपरेशन होता है तो पानी का टेम्परेचर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। सुन ले लुमिक्स नाम के कैमरे, ठीक है सर, याद रखना है आपको। तो हाँ, ये बात सही है कि during the evaporation of a liquid temperature remains unaffected, तो ये बात सही है, ये तो असर्शन सही है। रीजनिंग क्या है, रीजन क्या है, kinetic energy of a molecule is inversely proportional to the absolute temperature. What do mean by that, जो मैंने लाइन पढ़ा समझ लो। कहता है अगर आप किसी भी गैस को, अगर कभी भी आप किसी गैस का टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो क्या उसके मॉलिक्यूल रेस्ट पे रहेंगे? नहीं। अगर आप किसी भी गैस को गर्म करोगे तो उसके मॉलिक्यूल और तेजी से भागेंगे, रेस्ट पे नहीं रह सकते, ठीक है सर। तो कहता है ना कि काइनेटिक एनर्जी, जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो टेम्परेचर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। काइनेटिक एनर्जी टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है बाबूजी। अगर जितना जितना टेम्परेचर बढ़ाओगे गैस के उतना उतना तेज काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। मान लीजिए आप खुद ही देखो ना, अगर आप आपके पाँव में कोई गर्मा गर्माहट बढ़ाते रहे आप उछल उछल के भागोगे, और कोई चीज अगर आपके पाँव को गर्म ना करे तो आप धीरे धीरे चलोगे। सिंपल सा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो आप उछलने लगोगे, काइनेटिक एनर्जी आपकी बढ़ जाएगी, हाँ या ना। तो बस यही कहता, उसने कहा कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल, इनवर्सली प्रोपोर्शनल बोले तो कि काइनेटिक एनर्जी इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब वन अपॉन में टेम्परेचर, कि मतलब अगर टेम्परेचर बढ़ाओ तो काइनेटिक एनर्जी घट जाएगी। नहीं, ये बात महा गलत है। टेम्परेचर बढ़ाओगे तो काइनेटिक एनर्जी घटती नहीं है, बढ़ती है। तो इसका असर्शन तो करेक्ट था, असर्शन करेक्ट है, रीजन गलत है, ठीक है। तो इसका ए करेक्ट है, और रीजन इसका गलत है, उल्टा दे दिया रीजन बाबू जी, तो इसीलिए इसका क-, करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, तो A correct, A correct, R गलत। तो देखो ए करेक्ट ये रहा, आर गलत ये रहा, सी इसका भी सी करेक्ट ऑप्शन होगा। अगर इस पेपर में कोई सी सी मार के आ जाना भाई साहब तो भी सेट हो जाएगा, सी ही ऑप्शन करेक्ट जा रहे हैं, मैं क्या करूं, तुम लोग नाइन्थ क्लास वालों तिलस्म मत लगाना, ठीक है sir, C will be the correct option. अगला सवाल ये रहा, एक ही सवाल बाकी है सर, दो ही सवाल बाकी, उसके बाद माहौल सेट, बोलो तारा रा रा, ठीक है। कहता है असर्शन, असर्शन ये कहता है plasma membrane is also known as selective permeable membrane. Sir हाँ ये बात सही है कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है ना उसे सिलेक्टिव परमिएबल मेम्ब्रेन कहते हैं। पूछो क्यों, क्योंकि जो प्लाज्मा होता है ना कुछ ही चीज को आदान प्रदान करता है, सेलेक्टिव लोगों को आने आर अंदर बाहर आने जाने देता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसीलिए इसे सिलेक्टिव परमिएबल मेम्ब्रेन कहते हैं। दूसरा, plasma membrane is a present outside of the cell. क्या plasma membrane outside of the cell present होती है? ठीक है सरकार, सेल के आउटसाइड में प्रेजेंट होती है। तो आप ये मुझे बताओगे, क्योंकि सर एक क्वेश्चन में कमेंट में दे रहा हूँ, एक क्वेश्चन तो कमेंट में मार्क कर देना, नहीं आएगा तो बता देना, मैं अगली बार करवा दूंगा। ठीक है सर, ध्यान से समझिए, मैं ट्वेंटी वाला करवा देता हूँ, है ना। देखिए असर्शन क्या है, असर्शन ये ट्वेंटी में क्या कहता है समझिए। ट्वेंटी में उसने ये कहा हुआ है कि the inner lining of a intestine has tall epithelium cell. कहता है inner lining of a intestine, जो हमारी इंटेस्टाइन होती है ना, स्मॉल या लार्ज होती है, उसमें इनर, अ, टॉल एपिथेलियम सेल्स होती है। ये बात बिल्कुल करेक्ट है, ये रट लीजिए सर। ऐसे एमसीक्यू में पूछेगा कि इंटेस्टाइन में कौन सी सेल होती है, तो आप बोलोगे एपिथेलियम सेल्स होती है, और भी टॉल एपिथेलियम सेल्स होती है, टॉल एपिथेलियम सेल्स होती है हमारे इंटेस्टाइन में, याद रखिए ये असर्शन करेक्ट है। रीजन क्या है, columnar epithelium facilitates, facilitates absorption and secretion. कितनी अच्छी बात है सर, ये समझिए जो हमारी इंटेस्टाइन होती है ना उसमें से जूस निकलता भी है और वो हमारे मिनरल्स को एब्जॉर्ब भी करती है। जब हमारे पेट में खाना जाता है ना तो वो स्मॉल इंटेस्टाइन उसके ऊपर जूस सिक्रेट करती है ताकि खाना पच जाए। जब खाना पच जाता है ना तो उसमें से जो न्यूट्रिशन होती है उसको वही इंटेस्टाइन ऑब्जॉर्ब भी करती है। इसका मतलब ये हुआ एक ही बंदा जूस भी सिक्रेट कर रहा है इंटेस्टाइन और एक ही बंदा जो, जो, अ, जो मिनरल्स है उसको एब्जॉर्ब भी कर रहा है, वही है स्मॉल इंटेस्टाइन। तो स्मॉल इंटेस्टाइन दोनों काम करती है, सिक्रेट भी करती है, एब्जॉर्ब भी करती है। तो एकदम ये भी रीजन भी इसका सर करेक्ट हुआ। सर इसमें दोनों करेक्ट है, रीजन भी करेक्ट है और असर्शन भी करेक्ट है। तो आप लिखोगे A is also correct and R is also correct, मतलब रीजन भी करेक्ट है और असर्शन भी करेक्ट है। इसका ना सर उस-, उन्होंने इन चारों का पीछे ही ऑप्शन दे रखा है, मैं मार्क कर देता हूँ, देख लीजिए इन्होंने चारों का ऑप्शन दे रखा है, मतलब ए, ए दोनों एक दूसरे के लिए क्या है सर, करेक्ट है ना। तो ए विल, देखिए both A and R is correct, true है और आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है का, ठीक है sir, A will be the correct option. किसके लिए सरकार, ये इनर लाइनिंग के लिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के लिए जो अभी करवाया था, ठीक है सर, ये हो गया। आगे चलें क्या, आ, आगे चलते हैं सर, आगे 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 सर, अभी हम सेक्शन बी में आ चुके हैं। तो अभी आपको करना क्या सर, अभी ये है सेक्शन ए। सेक्शन ए का मैंने बहुत सारी चीजें करवा दिया है, नाउ सेक्शन बी बाकी है। अगर आप देखेंगे और कमेंट में बताएंगे कि आपको सेक्शन बी चाहिए तो मैं सेक्शन बी भी करवाऊंगा, बट तब तक के लिए आप देखते रहिए और अपने दोस्तों को इसे अगर चाहो तो शेयर कर दो, अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दो ना मेरे दोस्त, वन थाउजेंड होने वाले हैं ना, तो आप थोड़ा समझिए मेरी बात को, तो सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्त को भी शेयर कर दो। अगर आप कहोगे तो मैं सेक्शन बी भी कहोगे तो भी करवाऊंगा, नहीं कहोगे तो भी थोड़ा इंतजार किया, मजा लीजिए, मैं थोड़ा वीडियो बना के दोबारा से अपलोड करता हूँ। ठीक है सर, मिलते हैं अगली वीडियो में।